आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाओ स्टांड्स फॉर सल्फर डायोकसाइड सो सल्फर डायोकसाइड जब वाटर और एयर के साथ कमबाइन करता है तो वो सल्फ्यूरिक आसिड फॉर्म कर देता है जिससे आसिड रेंड फॉर्म होती है तो ये आसिड रेंड वही बहुत हामफुल होती है प्लांट्स और अनिमल्स और हुमन बिंग्स के लिए इनके बायो इंडिकेटर होते है लाइकेंस जो की सिंबाइटिक एसोशेशन होता है अल्गया एन फंजाएगा ये एसो टू के बायो इंडिकेटर की तरह क्यों यूज होते है बिकॉज इनकी रूट्स नहीं होती तो ये अपना न्यूट्रियंट्स जो हैं वो कहां से अब्सॉब करते हैं इसलिए ये सल्फर डायोकसाइड के सबसे ज़्यादा सेंसिटिव होते हैं सल्फर का रैपिड अक्यूमूलेशन कर लेते हैं क्योंकि इनका एब्सॉब्शन सिस्टम जो है सो एक लाइकन का एक्जाम्पल है जैसे की यूस्निया आर्टिकूलेटा सो ये जो है ये सबसे अच्छा इंडिकेटर है और बायो इंडिकेटर है अट्मॉस्फरिक पॉल्यूशन का जो की सल्फर डायोकसाइड से कॉस होती है ओके सो आउट ओब इस फोर हमारा करेक्ट इंडिकेटर क्या होगा फॉर एक्मॉस्फरिक पॉल्यूशन बाई एससो टू लाइकन्ज लाइक यूस्निया आर्टिकूलेटा ओके और बागी ओप्शन्स है वो रॉंग है क्लासिक स्ट्वेल से लेके नीट आयाइटी जेही मीन्स और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से जाधा स्टुडेंट्स का भरोसा आज ही डाउनलोड करें डाउटने टाप या वाथ्साप कीजिए अपने डाउट्स आट चार्सो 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 पर